क्योंकि वो भगवान का घर होता है। ओके, अंदर जाने के बाद साइलेंट रहना क्योंकि काफी सारे लोग वहाँ पर प्रेयर के लिए भी बैठे होते हैं। तो अंदर जाके आप चर्च देख सकते हैं, फोटोग्राफी करना मना है अंदर, बाहर से फोटोग्राफी कर सकते हैं बाहर आके। ओके, वो चर्च देखते ना आपको बिल्कुल वो चर्च जैसे देखे ना तो चर्च से जैसे आप बाहर आएंगे तो स्ट्रेट आ जाना बाहर, कोई लेफ्ट में मत मुड़ो, राइट में मत मुड़ो, स्ट्रेट बाहर आ जाना। वो सामने गेट दिखाई देगा, गाड़ी वहीं पर पार्किंग होगी, आपको वापस यहाँ पर नहीं आना है और चर्च के सीधा बाहर ही आना है। ओके, आपने मूवी देखी है सिंघम, जिसमें जयकांत सिकरे सॉरी सिंघम गाड़ी की चेकिंग करता है हीरोइन का, जिसके पास लाइसेंस नहीं होता। देखिए अपने आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया जो बोर्ड दिख रहे हैं ना, वो वहां पर उसका शूटिंग शूट किया गया था। ओके,
क्या बोले, दोबारा चर्च का नाम बोल देना।
कौन सा कौन सा ये वाला बॉम जीसस बेसिलिका है, Bom Jesus basilica church, और वो वाला Se Cathedral church, Se Cathedral.
Bom Jesus basilica church और क्या Se Cathedral church. तो आपको भैया ने अभी चर्च के नाम का बताया। तो इधर जो जीसस थे जो अपना धर्म का प्रचार करने आए थे, तो उनकी बॉडी थी इस तरफ। तो हमेशा वो बॉडी बिना केमिकल बिना किसी चीज़ के रखी हुई है, तो जिसको सबको देखने को मिलता है। बट अभी कोई फेस्ट होता है दिसंबर में, जिसके लिए पूरा अंदर ना रेनोवेशन, हाँ चार सौ पचास साल पुरानी है वो डेड बॉडी, जो कि आप लोगों में से कितने लोगों ने सुना होगा। दिसंबर में कोई फेस्ट होता है, उसके लिए चर्च में ना मतलब कि सफाई वगैरह सब कुछ रेनोवेशन होता है, तो इसीलिए एक महीना पहले बंद कर देते हैं, वरना हम भी आज डेड बॉडी देखते हैं। और इस चर्च के अंदर उस डेड उस डेड बॉडी को दस साल में एक बार ज़रूर लाया जाता है। तो अभी दो हज़ार चौदह में आई थी लास्ट बारी, भैया जैसा बता रहे थे, और अब सीधा आएगी दो हज़ार चौबीस में। तो बस हम थोड़ा बहुत चर्च का देखने आए हैं, अंदर से देखते हैं कैसा है चर्च। अंदर फोटोग्राफी वगैरह कुछ भी अलाउ नहीं है, कुछ भी। वो रहा दूसरा चर्च और वो रहा दूसरा चर्च। तो चलिए, अंदर फोटोग्राफी वगैरह अलाउ नहीं है, तो मैं बस अब कैमरा बंद कर रही हूँ और थोड़ा सा हम भी जाके रिलैक्स फील करते हैं ना आशीष, ठीक है?
तो कहाँ जा रही हो?
अभी हम चर्च में जा रहे हैं, वहाँ पे फोटोग्राफ वगैरह अलाउ नहीं है, तो चलिए आ जाओ चलते हैं। उसके बाद हम फोटो शूट वगैरह कुछ नहीं करेंगे ना, वीडियो बनाएंगे, थोड़ा रिलैक्स होंगे जाके अंदर देखेंगे हम भी चर्च कैसा होता है। और काफी सारे लोग वहाँ प्रे भी कर रहे होंगे वैसे ये भी।
सबसे बड़ा चर्च है एशिया का। खैर पता नहीं ट्वेल्व
हाँ, एशिया का सबसे बड़ा चर्च में ट्वेल्व क्या बताया था इसके वो
वो है ट्वेल्व कुछ ऐसा, मेरे को भी नहीं पता क्या,
खंबे तो नहीं बोले थे उसने भाई, वो जो सरिया वाला था वो तो नहीं बोले थे, कुछ तो बोला था, पता नहीं क्या बोला था, बट इसमें बोले थे कि ट्वेल्व कुछ है इसका।
कुछ और ही बोला, लिखा हुआ होगा।
एशिया का सबसे बड़ा चर्च है। यार लग रहा है चर्च तो बड़ा है ना।
हम्म।
चलो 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 चलो।
ये एग्जीबिशन है ना इसमें, ये है संत जॉन पॉल, यही नाम बोला था सेंट।
हाँ, इन्हीं के नाम से है ना चर्च।
एग्जिट इधर से इधर बस निकल के जाना है।
चलो।
Was then under beautiful breeze of the Ringamandur. The present church was erected between the years fifteen forty-four to fifteen forty-nine, Monte de Boa Vista. The renovated Church of the Miraculous Cross, the renovated convent of the Oratorians of Saint Philip Neri, and the spiritual stands on this hill.
education हाँ,
The Church of the Miraculous Cross owes its existence to a miracle that took place on twenty-third October sixteen nineteen.
number क्या लिखा है ये समझ नहीं आ रहा। Home sport destitute
On a hill to the east of the old city of Goa.
बस अब बंद कर। अभी हम अंदर से आ चुके हैं एग्जीबिशन देख के, तो वहाँ पे ये ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ की टिकट्स है और मैंने ना अंदर कोई था नहीं, तो मैंने बस आपको दिखाने के लिए कि जो जो नहीं आ सका, जो नहीं देख पाया तो वो मेरे वीडियो के थ्रू देख ले, तो मैंने छोटे छोटे क्लिप्स ले लिए हैं। यहाँ पे लोग कैंडल्स और फूल चढ़ा रहे हैं। ये चर्च की एंट्रेंस है, मेन चर्च की एंट्रेंस। तो मैं बाहर से ही वीडियो बना रही हूँ, अंदर वीडियो बनाना अलाउ नहीं है बिल्कुल भी। इसमें जो बेल बजती है ना वो इतनी तेज़ की बजती है कि दस किलोमीटर तक उसकी आवाज़ जाती है।
आपने मूवी देखिए कौन सी? धमाल। धमाल में जो डब्ल्यू थ्री ढूंढने के लिए जाते हैं ना, उसी ब्रिज से क्रॉस करते हैं।
वो रही हमारी बस।
करता था। आपके राइट साइड में देखिए, आपके राइट साइड में देखिए, राइट साइड में देखिए यहाँ पर बस अब एक टावर है। टावर आपको पीछे के नीचे उतरने के बाद पूरा क्लियर दिखाई देगा। पहले यहाँ पर एक चर्च होता था, Saint Augustine church. Okay, Saint Augustine church होता था। चर्च टूटने के बाद एक खंडर में तब्दील हो गया है। अभी ये बस से टावर रह गया है। आपने मूवी देखी है, बहुत से मूवी में इसकी शूटिंग है, जैसे कि आपने देखी है मूवी गुमनाम, वेरी ओल्ड मूवी थी गुमनाम मूवी, उसकी शूटिंग यहाँ पर की थी। फिर एक दूजे के लिए, उसके बाद में इसकी शूटिंग यहाँ पर सिंघम की भी की है और दिलवाले लेटेस्ट मूवी है दिलवाले, शाहरुख खान वाली, ये मूवी की शूटिंग यहाँ पर थी। वरुण देवगन देवगन ना यहाँ पर नीचे उतर के लिफ्ट मांगता था।
वरुण धवन की कार में हीरोइन जो लिफ्ट लेती थी ना, यहीं पर लेती थी। अभी आपको नीचे उतरना है, लिफ्ट नहीं लेना है, चर्च में जाना है, फोटोग्राफी करना है और आना है। ओके, यहाँ पर हम लोग रुके हैं थर्टी मिनट्स के लिए। एक बजे यहाँ से गाड़ी निकल जाएगी, बारह पच्चीस हो रहा है, थर्टी फाइव मिनट रुकेंगे, एक बजे यहाँ से निकल जाएंगे।
कहाँ जा रही हो?
अभी मैंने दिखाया था ना आपको बस वाले जो हमें टूरिस्ट मतलब गाइड थे हमारे, उन्होंने बताया St. Augustine Tower, यहाँ पे फिल्म्स की बहुत सारी शूटिंग होती है। पहले ये चर्च था बट अब सिर्फ ये खंडर होके एक बिल्डिंग हो गई है। दिखा दो, बिल्डिंग टूट गया, ये चर्च नहीं रहा अब।
टूट गया है चर्च।
तो चलिए इसके अंदर भी अब ये फोटो फोटो शूट पॉइंट बन गया, यहाँ पे फोटो शूट करवाते हैं लोग आके। ये फिल्मों में भी आ चुका है काफी सारी, जो कि मुझे नाम नहीं पता कौन कौन सी फिल्मों में आया है।
मुझे ऐसा नहीं लग रहा कोई कोई जो मूवीज में फाइट वगैरह का सीन नहीं होता है ना?
इसी में दीवार के छुपते हैं
हाँ वो जैसे तमिल मूवीज का या किसी भी मूवीज का, इंडियन, हाँ इंडियन मूवीज का शूट होता है जो, ये पूरा इसी तरीके का है।
वो जाते हैं पानी उछालते हैं क्या। हाँ वैसे
तब मेरे ख्याल से ना ये सब हटा देते होंगे ना शूटिंग वूटिंग की वजह से ढक देते होंगे किसी चीज़ों से। देख रहे हो यार, मेरे को तो सही में वही फील दे रहा है आशीष। या जैसे कहता है तो जो किसी किसी मूवी में, हाँ हाँ किसी किसी मूवी में जैसे क्या कहते हैं वो खिड़की, मतलब गाने वाने का शूट होता है तो जैसे खिड़कियों में से निकलते हैं, मतलब किसी मॉन्यूमेंट टाइप का चाहिए होता है।
ऐसे छुपे रहते हैं, कोई इस दीवार के पीछे, कोई इस दीवार के पीछे। अरे मेरे को तो वो वाला लग रहा है जो फाइट होती है तो निषेध है।
ये देखो ना यहाँ पे क्या है, आओ आओ। अरे उधर से जाना निषेध है ना, यहाँ तक तो जा सकते हैं ना।
कहाँ जाना है?
ये
नहीं जाना ना।
आशीष पक्का ही वही है, तभी तो वो बोल रहा था कि इधर फिल्म की शूटिंग्स बहुत होती है। तो बस ये इतना ही है, बहुत ही प्यारा लग रहा है यार सच में फोटो पॉइंट्स वगैरह के लिए। तो चलिए अब हम चल
तो ये बहुत ही प्यारा लगा, मतलब फ़ोटो पॉइंट वगैरह के लिए बहुत ही सुंदर था। तो अभी हमारे पास टेन मिनट्स और हैं, उसके बाद फिर हमें बस की तरफ जाना है। चलिए आपको एक पॉइंट पे और लेके चलते हैं, उस तरफ भी है बट वो इतना सुंदर नहीं है। इधर बहुत प्यारी प्यारी फ़ोटोज़ के लिए था ना जगह आशीष। ये देखो यार, पक्का इधर ही लड़ाई होती है। बंद है बंद है, आ जाओ। पक्का ये लड़ाई वड़ाई वाली जगह है यार, पूरा वही फील दे रहा है।
विद स्टैंड
आ जाओ आ जाओ यार, मस्त पोर्तुगीज वाला फील आ रहा है, पोर्तुगीज है हम। वहाँ पे सब प्रोहिबिटेड है जाना, वहाँ हम जा नहीं सकते हैं, इसीलिए कैमरे से देख लीजिए आप। और ये थोड़ा बहुत स्ट्रक्चर अभी भी खड़ा है। तो बस यही था इस मॉन्यूमेंट में दिखाने के लिए। तो चलिए आप बस की तरफ चलते हैं, क्योंकि छोटे छोटे क्लिप्स लेने हैं। ये मैं पक्का दो या तीन पार्ट में डालूंगी, क्योंकि बहुत बड़ा हो जाएगा ना आशीष ये south goa का प्लान, वो टूर टावर south goa का टूर बहुत बड़ा हो जाएगा, तो मैं इसको दो तीन व्लॉग में कंटिन्यू करूँगी।
टेम्पल है बालाजी गणेश का। ओके, आप जाके दर्शन लेके आ सकते हैं। ट्वेंटी मिनट यहाँ पर रुकेंगे, बीस मिनट रुकेंगे, आपके नीचे उतरेंगे राइट थ्री थर्टी फाइव को मिलेंगे। ओके, गाड़ी यहीं पर रहेगी पार्किंग, जाके आप दर्शन लेके आ सकते हैं। अगर किसी को पानी वगैरह लेना है तो अंदर।
तो ये है टेम्पल, और यहाँ पे अभी ट्वेंटी मिनट्स के लिए हमें टाइम दिया है उन्होंने, और यहाँ पे सारे शूज़ रिमूव करके जाना है।
उसी में रखा जाता है तो गाड़ी में रखा।
थक गए ना बहुत। तो ये रहा टेम्पल। टेम्पल का नाम क्या बताया था आशीष? आ, पैर के लिए हो गए। तो ये है ओल्ड goa का बहुत पुराना टेम्पल है ये। आशीष आगे चल रहे हैं। तो अभी हम mangesh temple देखने जा रहे हैं ना, और ये है इधर का वॉकिंग डिस्टेंस, और ये छोटी सी मार्केट। और ये रहे हम, गाय मारेंगे अभी सिंह। ये तो सही है यार, फिर भी कितने कलरफुल फूल है यार। तो तो ये है mangesh temple, ये बहुत प्यारा लग रहा है वाइट वाला। कुछ अभी यहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो रही है।
भाई बड़ा बहुत है टेम्पल सब जगह। तो हम अब पूरा south goa का टूर करके वापस से एयरपोर्ट आ चुके थे। तो आशीष और मैं दोनों कैब से आ चुके थे एयरपोर्ट। तो यहाँ पर अब आशीष अपना सामान ट्रॉली पे रख रहा है और यहाँ पे हमारी हो रही है चेकिंग। तो हम मास्क भूल गए थे, आशीष मास्क ही ढूंढ रहा था। उसके बाद हमने निकाला अपना बोर्डिंग पास। बोर्डिंग पास निकालने के बाद मैं दिखा रही हूँ आपको थोड़ा बहुत एयरपोर्ट का व्यू। तो ये था goa का आर्मी एयरपोर्ट। तो बहुत ही स्ट्रिक्टनेस थी यहाँ पर। तो आशीष और मैंने दोनों ने कपड़े चेंज कर लिए थे। उसके बाद हमारे आता है चेक इन का टाइम, हमने चेक इन कर लिया था। और ये छोटा सा goa का एयरपोर्ट का ओवरव्यू दे रही हूँ मैं आपको, बहुत ही सुंदर था। तो यहाँ पर हम दोनों को लग गई थी भूख, तो हमने फटाफट के एफ सी से किया कुछ ऑर्डर और पेट भर के अच्छे से दोनों ने के एफ सी खाया। आशीष मुझसे पूछ रहा है हैप्पी, तो मैं बस उसको वही रिप्लाई कर रही थी। उसके बाद हमने अपना दिल्ली टू मुंबई तक का सफ़र कर दिया शुरू। यहाँ पर हम दोनों ने एंट्री कर ली है। अब बैठ तो अब हमारी वापस से हमारी कनेक्टिंग फ़्लाइट थी मुंबई की, तो हम मुंबई पे लैंड हो चुके हैं। तो हम अब मुंबई के लिए एग्जिट कर रहे हैं एयरप्लेन से। तो मैं आपको मुंबई का छोटा सा ओवरव्यू दे रही हूँ। यहाँ पे इतनी ग्रीनरी है, तो आप भटक मत जाइएगा, ये मुंबई का एयरपोर्ट ही है। मैं मुंबई के गार्डन में नहीं लेकर आई हूँ आपको। तो ये मुंबई का छोटा सा कॉर्नर बना रखा, तो पूरा ग्रीनरी से भरा, बहुत ही सुंदर था और बहुत ही बड़ा और बहुत ही सुंदर एयरपोर्ट था ये। तो अभी आपको मुंबई का टेम्पलेट भी दिखेगा, जहाँ पे मुंबई बहुत बड़ा बड़ा लिखा हुआ है। ये जो छोटा सा दिख रहा है आप यहाँ पे, ये जो छोटा सा पूल टाइप बना हुआ है, इसमें मछलियाँ भी थी बहुत रंग बिरंगी, जो मेरे कैमरे में कैप्चर नहीं हो पाई है। तो देख रहे हैं मुंबई बहुत सुंदर लिखा हुआ था। और ये है मुंबई का वॉशरूम। मुझे सच में वॉशरूम बहुत ही अच्छा लगा। मैंने सोचा आपको भी क्यों ना क्यों दिखा दूं, आप कहोगे रुखसाना क्या ही दिखा रही है, बट सीरियसली गाइस बहुत सुंदर वॉशरूम था, बहुत ही स्पेशियस और बहुत बड़ा था। यहाँ पर ड्रायर से मैं हाथ सुखा रही हूँ। तो चलिए अब आते हैं मुंबई के कुछ शॉपिंग की तरफ। तो यहाँ पे सारे ब्रांड्स मिलेंगे आपको ए टू जेड। मैंने सोचा था कि मैं जब goa से मुंबई उतरूँगी ना तो मैं मैकडोनल्ड से बर्गर खाऊंगी, बट यहाँ पे मैकडोनल्ड था ही नहीं। मुझे बहुत गुस्सा हो रहा था। तो मैं आशीष को वही बोल रही थी, मुझे भूख लगी थी, मुझे खाना था, बट यहाँ पे है ही नहीं। यहाँ पे मैकडोनल्ड, डोमिनोज कुछ भी नहीं था। तो चलिए अब हमारी मुंबई की फ़्लाइट का भी हो चुका है टाइम। तो मुंबई से अब दिल्ली की फ़्लाइट पे हम जा रहे हैं एंट्री करने के लिए। छोटा सा मेरा आप अपना स्लोमो देख लीजिए। तो चलिए फटाफट एंट्री करते हैं। अब हम दिल्ली डायरेक्ट दिल्ली उतरेंगे। हमने कनेक्टिंग फ़्लाइट ली थी goa से पहले हम मुंबई गए, मुंबई से उसके बाद हमने थोड़ा रेस्ट किया, फिर मुंबई से हम दिल्ली की तरफ गए। तो hope so आप लोगों को मेरा ये छोटा सा goa का प्लस goa टू दिल्ली का टूर अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो like share and subscribe to my channel. मेरे चैनल को बहुत सारा प्यार दीजिएगा।